जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने ही यूट्यूब चैनल prediction raja में। दोस्तों अभी हम बात करेंगे Mysore Warriors vs Hubli Tigers के बीच में खेला जाएगा K S C A T twenty का ये दूसरा मुकाबला, मीन्स दोस्तों दिन का पहला मुकाबला, उसको लेके हम डिटेल्स में बात करेंगे दोस्तों। और मैं आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता दूं, अभी जो हम देखेंगे वो अपना एक डेमो टीम होगा। फाइनल टीम में जो भी बदलाव होगा उसका अपडेट आपको सिर्फ और सिर्फ मेरा टेलीग्राम चैनल पे मिलने वाला है। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना होगा। आप इसी वीडियो के चले जाइएगा कमेंट सेक्शन में और सबसे टॉप कमेंट में आपको देखने को मिलेगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक, उसके ऊपर क्लिक करके आप सभी को टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाना है। अब आइए, जैसे कि मैं सभी वीडियो में बात करता हूँ फेवरेट टीम को लेकर, तो मुझे लगता है यहाँ पे मैसूर वॉरियर्स की टीम जो है वो फेवरेट रहने वाली है और इसके विनिंग चांसेस तकरीबन सेवन तकरीबन 76% के आसपास है। बात करेंगे हुबली टाइगर्स को लेके तो इसके विनिंग चांसेस यहाँ पे 24% के आसपास है। इस मैच में टॉस का बहुत बड़ा इंपैक्ट रहने वाला है। टॉस के बाद आपको मेरे टीम में जरूर बदलाव देखने को मिल सकते हैं। अगर हम बात करें इस टूर्नामेंट का, हमने दो मैच अभी तक कवर किए हुए हैं दोस्तों। कल ही मैंने दोनों मैच कवर किए हुए थे और दोनों का दोनों हमारा अल्ट्रा मेगा क्लीन स्वीप रहा था। मैं थोड़ा सा बीच में गलती किया क्या, मेरा जो स्ट्रॉन्ग जोन है डोमेस्टिक वाला, उसको मैं थोड़ा सा जो है भूल के चला गया था इंटरनेशनल या फिर दोस्तों बड़े बड़े मैचेस खेलने में, जहां पे समझो कि सारे बंदे के पास प्रॉपर नॉलेज होती है। और ये मेरे थोड़ी सी भूल थी जो मैं सुधार के फिर से आ गया हूँ अपने डोमेस्टिक की दुनिया में। मैं चाहूँगा ज़्यादा से ज़्यादा डोमेस्टिक के मैच कवर करूँ। आप लोग भी इसको लेके अपना राय कमेंट सेक्शन में दे सकते हो। आइए देखते हैं दोनों टीम ने इस टूर्नामेंट में फिलहाल अभी तक कैसा प्रदर्शन किया है। तो यहाँ पे अगर हम पॉइंट्स टेबल के ऊपर ध्यान देंगे तो मैसूर वॉरियर्स जो है यहाँ पे खेले हैं दो मैच, एक जीत मिली है, एक हारे हैं। टोटल इनके पास दो पॉइंट्स हैं। अगर हम बात करेंगे हुबली टाइगर्स को लेके, एक मैच खेला है जहाँ पे इनको फैंटी हार का झेलना पड़ा था। और यहाँ पे दूसरा मैच जो अभी खेल रही है हुबली टाइगर्स की टीम, अब देखिए क्या होता है। मुझे लगता है कि वह सब यहाँ पे भी उनके लिए राह आसान नहीं रहने वाला है। देखने वाली बात होती है रिजल्ट क्या आता है। और दोस्तों हमारा ये भी match ultra mega clean sweep के लिए बिल्कुल तैयार है। अब अगर हम बात करेंगे मैसूर वॉरियर्स का पहले मैच को लेकर, तो वो खेल के आ रही है एस एम एस के साथ, जहां पे दोस्तों इन्होंने अल्ट्रा मेगा क्लीन मीन्स कहते हैं ना कि बार बार कहने की आदत बन जाती है डोमेस्टिक मैच में, तो यहाँ पे इन्होंने फैंटी लगा दी थी वैसे ऑफ शिवोंगा स्ट्राइकर्स को, जहां पहले बल्लेबाजी करते हुए मैसूर वॉरियर्स की टीम ने लगाए थे एक सौ बहत्तर रन। निहार उल्लाल छः किए हुए थे, बहुत तगड़े विकेट कीपर है। करुण नायर आपने नाम जरूर सुना होगा, सत्ताईस किए हुए थे। नागा भरत एक, पवन देशपांडे बेहतरीन बल्लेबाज हैं, तैंतालीस किए थे। गोपाल बासठ, शिवराज एस बारह और शुभम हेगड़े, भाई क्या बल्लेबाज प्लस गेंदबाज, क्या प्रॉपर पैकेज है इस टीम के लिए शुभम हेगड़े और श्रेयस गोपाल। बात करेंगे गेंदबाजी में प्रतीक जैन डाले थे चार ओवर सत्रह रन दो विकेट, विद्याधर पाटिल तीन ओवर पंद्रह रन दो विकेट दो पॉइंट एक बॉल।
आदित्य गोयल दो ओवर अठारह रन एक विकेट, शुभम हेगड़े चार ओवर ग्यारह रन चार विकेट, गोपाल तीन ओवर उनतीस रन एक विकेट। डेथ बॉलिंग को लेकर बात कर ले तो देखो यार सिंपल सी बात है, प्रतीक जैन तो डेथ में गेंदबाजी करेंगे। यहाँ पे मैच निकल गई थी, इस वजह से प्रतीक जैन ने अपना स्पेल पहले डाल लिए थे। दूसरा देखने वाली बात होगी टीम किसको डेथ में लेके जाती है, चांसेस विद्याधर पाटिल के अच्छे खासे हैं। बात करेंगे match number two Mysore Warriors का खेला गया था यहाँ पे एमयू के साथ मैंगलोर यूनाइटेड जो की टीम है यहाँ पे आर भरत का, यहाँ पे मैसूर वॉरियर्स को फैंटी लग गई थी। सोलह पॉइंट तीन में एक सौ बारह खड़ा किए थे। वहाँ पे निहाल उल्लल चौवालीस, करुण नायर पाँच, नागा भरत नौ, पवन देश पांडे के बल्ले से आया था चौदह रन, गोपाल पाँच, शिवराज उन्नीस और यहाँ पर शिवराज से आप एक आध ओवर बॉलिंग का भी उम्मीद कर सकते हो। उसके अलावा लोचन अपर्णा से भी आप एक आध ओवर गेंदबाजी का उम्मीद कर सकते हो। शुभम हेगड़े दस किए हुए थे। गेंदबाजी में अगर हम बात कर लेंगे तो प्रतीक जैन दो ओवर डाले थे, तेरह run zero wicket, Vidyadhar Patil दो ओवर इक्कीस रन एक विकेट, आदित्य गोयल एक ओवर चार run zero wicket, Shubham Hegde दो ओवर बारह रन एक विकेट, गोपाल साहब एक ओवर डाले थे, मार पड़ गई थी तेरह रन जीरो विकेट। अगर हम सामने वाली टीम को लेकर बात करें तो हुबली टाइगर्स यहाँ पे पहला मुकाबला खेली थी किसके साथ, एमयू के साथ। बेंगलुरु यूनाइटेड ने उनको फैंटी लगा दी थी। हुबली टाइगर्स पहले बल्लेबाजी करते हुए बोर्ड पे लगाए थे एक सौ उन्नीस रन, सिसोदिया सात किए हुए थे, नवीन एमजी एक, बी यू शिवा कुमार सात, लियान खान थर्टी फोर, तुषार सिंह थर्टी फोर, एस वावने नौ, मिथुन दो, रो, रोहन नवीन दो, वी कौशिक नौ रन, आनंद दुदानी चार और फारूकी पाँच। बात करेंगे इधर से गेंदबाजी में मिथुन डाले थे चार ओवर बीस रन एक ही विकेट मिला था। वी कौशिक डेथ स्पेशलिस्ट चार ओवर सत्ताईस रन जीरो विकेट, जहूर फारूकी अच्छे गेंदबाज हैं तीन ओवर चौबीस रन एक विकेट, नवीन एमजी खेलेंगे नहीं, आनंद दुधमानी दो ओवर पंद्रह run zero wicket. Death bowling को लेकर बात कर लें मिथुन और वी कौशिक दिख जाएंगे, अगर टीम को बहुत ज़्यादा जरूरत पड़ी तो जहूर फारूकी भी आपको एक ओवर डेथ में डालते नजर आ सकते हैं। अगर हम इन्हीं का बात करें मैच नंबर टू को लेकर तो यहाँ पे देखते हैं क्या हुआ था। बेंगलुरु ब्लास्टर्स पहले बल्लेबाजी किए थे, एक सौ उन्नीस बोर्ड पे खड़ा किए थे, जहां पे गेंदबाजी में बात करें मिथुन डाले थे तीन ओवर तीस रन जीरो विकेट। बारिश की वजह से मैच शॉर्ट हुआ था, सोलह ओवर का ही हुआ था। वी कौशिक दो ओवर आठ रन एक विकेट, फारूकी दो ओवर दस रन एक विकेट, आनंद दुदामनी दो ओवर इक्कीस run zero wicket, Saurabh Srivastava चार ओवर इकतीस रन दो विकेट, बी यू शिव कुमार तीन ओवर सत्रह रन एक विकेट। अब अगर बात करेंगे यहाँ पे बल्लेबाजी में तो लुविनीत सिसोदिया किए हुए थे छह रन, बी यू शिव कुमार तीस, लियान खान छः, तुषार सिंह जीरो, एस भावने सोलह, सागर सलवान की तेरह, मिथुन अट्ठाईस किए थे तेरह बॉल में खेल रहे हैं अभी भी, सौरभ श्रीवास्तव सात किए हुए थे चार बॉल में। अब आइए हम कुछ बड़े स्टैट्स के ऊपर ध्यान देते हैं। स्टैट्स के ऊपर अगर हम ध्यान देंगे तो सबसे पहले हमको देखने को मिलेगा दोनों टीम के प्लेयर्स के कुछ प्लेयर का मान लेंगे, क्योंकि ज़्यादा प्लेयर का तो यहाँ पे स्टेट्स अवेलेबल नहीं है। लास्ट के तीन चार टी ट्वेंटी आईज में dream11 के पॉइंट्स देखेंगे किसने कितना दिया हुआ है। एन उल्लाल जो है उन्होंने 78 31 पॉइंट्स दिया हुआ है, S Gopal 900 14 44 4, L Khan 52, Karun Nair 10 44 18 4 और 15, वी सौकी वी कौशिक 16 56, पवन देशपांडे 20 65, एस हेगड़े 40 165, प्रतीक जैन 6 60 29 4, शिवराज 29 27, Mithun 43, Z Farooqui 35, Vidyadhar Patil 27 54। पहले गेंदबाजी अच्छे पिक बन जाएंगे कैप्टन वीसी के, T Singh 47, S Bhavani 11, उसके अलावा शिव कुमार बारह, सिसोदिया बारह, इसके साथ में अपर्णा बारह चार, ए गोयल चार उनतीस, बी शरद दस तेरह, ए दुदमनी आठ, आर नवीन छः। इसके अलावा अगर कोई प्लेयर खेलते हैं उसको लेकर मैं आप लोग को टेलीग्राम पे अपडेट करवा दूंगा। पिच को लेकर बात करें, पिच बिहेवियर बैलेंस दिखने वाली है, एवरेज स्कोर 129 होगा। वेदर रिपोर्ट्स के लेकर बात कर ले, ओवरकास्ट क्लाउड्स रहने वाला है जैसा आपको आज देखने को मिला था, लेकिन दोनों मैच कंप्लीट हुआ है, मीन्स रिजल्ट आया है, थोड़ा बहुत शॉर्ट तो होना ही था। दोस्तों टेम्परेचर को लेकर बात कर ले, 20.51 डिग्री रहने वाली है। ओवरऑल आपको दिखेंगे बैलेंस विकेट, पेसर्स को थोड़ा सा यहाँ पे ज़्यादा मदद मिलती नजर आ जाएगा। अगर हम इस वेन्यू को लेकर बात कर ले, top players at this venue दोनों टीम के तुलना में, दोनों टीम के प्लेयर्स जो यहाँ पे लास्ट के दो साल में किसने कितने रन किए हुए हैं, तो एल खान यहाँ पे खेले हैं एक मैच, किए हैं थर्टी फोर रन, 136 का स्ट्राइक रेट है। टी सिंह खेले हैं एक मैच, 34 रन इनका है और 106 का इनका स्ट्राइक रेट है। गोपाल दो मैच में 33.5 का एवरेज है, 142 का स्ट्राइक रेट रन किए हैं। पवन देशपांडे दो मैच में अट्ठाईस दशमलव पाँच का इनका एवरेज है और छियानवे का स्ट्राइक रेट है। अनुल लाल दो मैच में पच्चीस का एवरेज है, 147 का स्ट्राइक रेट है। वी कौशिक एक मैच में नौ का इनका जो है एवरेज है और नब्बे का स्ट्राइक रेट है। गेंदबाजी में बात कर लेंगे, शुभम हेगड़े यहाँ पे दो मैच में ढाई विकेट पर मैच में लिए हुए, तीन दशमलव नौ चार का इकोनॉमी है। विद्याधर पाटिल को लेकर बात करें, दो मैच में इनके पास पर मैच डेढ़ विकेट है, आठ दशमलव छः चार का इकोनॉमी है। पी जैन दो मैच में एक विकेट पर मैच लिए हुए हैं, पाँच का इकोनॉमी है। अभिमन्यु मिथुन एक मैच खेले हैं, एक विकेट पर मैच लिए हुए हैं, पाँच का इकोनॉमी है। जेड फारूकी एक मैच खेले हैं, एक विकेट पर मैच लिए हुए हैं और आठ का इनका इकोनॉमी है। अभी जो दूसरा मैच चल रहा है वो यहाँ पे अपडेट नहीं हुआ है। अगर हम वेन्यू पे बात कर लेंगे तो वेस्ट ऑन लास्ट पांच मैच के अनुसार एवरेज फर्स्ट इनिंग का जो स्कोर है वो 149 है, एवरेज टोटल स्कोर जो है यहाँ का वो 129 है। अगर हम बात करेंगे टॉस विनर्स ऑफ टू, यहाँ पे जो टीम टॉस जीतती है वो बॉलिंग लेती है अस्सी परसेंट केस में, और जो टीम पहले बल्लेबाजी करती है उसके विनिंग चांसेस यहाँ पे सिक्सटी परसेंट के आसपास होता है। अगर हम टीम स्ट्रेंथ को लेकर बात कर ले तो match place recently last five T twenty as match को लेकर बात करें दोनों टीम को लेकर, तो हुबली टाइगर ने लास्ट के पांच में से चार मैच विन किए हैं। मैसूर वॉरियर्स लास्ट के पांच में से तीन मैच विन किए हैं, दो मैच हारे हैं। यहाँ पे पिछले सीजन का भी मैच जो है वो काउंट हुआ है। अगर हम बात कर लेंगे दोनों टीम की आपसी बैटल को लेकर तो मैसूरी वॉरियर्स जो है 25 अगस्त 2019 जो कि लास्ट बैटल हुआ था वहाँ पे नौ विकेट से हुबली टाइगर्स को हराए थे। उससे पहले जो है बीस छब्बीस अगस्त 2018 को जो है मैसूरी वॉरियर्स को यहाँ पे जो है हुबली टाइगर्स ने तीन विकेट तीन रन से रन दिया था। उससे पहले चौदह सितंबर 2017 को मैसूरी वॉरियर्स ने हुबली टाइगर्स को तीन विकेट से रौंदा था। उससे पहले अगर हम बात कर लेंगे 28 सितंबर 2016 को मैसूरी वॉरियर्स ने हुबली टाइगर्स को आठ विकेट से रन दी थी। उससे पहले दोस्तों 15 सितंबर 2015 को हुबली टाइगर्स की टीम ने मैसूरी वॉरियर्स को 24 रन से रन दी थी। लेकिन मैं आपको बोलूंगा नहीं कि इस पुराने स्टेट्स को ज़्यादा यहाँ पे तवज्जो दीजिएगा, दोनों टीम में आपको बहुत सारे चेंजेस देखने को मिलेंगे, तो पुराना स्टेट्स यहाँ पे ज़्यादा मैंने रखने वाला नहीं है। अब चलिए हम देखते हैं अपने फैंटेसी का टीम।
विकेट कीपर सेक्शन में बात करेंगे, आपके पास यहाँ पे मुझे लगता है दो ठीक ठाक ऑप्शन है, एक उल्लाल और दूसरा सिसोदिया। मैंने यहाँ पे उल्लाल को लिया हुआ है, आप सिसोदिया के साथ जा सकते हो, ये भी ओपन करते हैं। अगर बात करेंगे बैटिंग में, करुण नायर आपके लिए डिसेंट पिक बनेंगे, उसके अलावा एल खान। तीसरा जो पिक बनेगा वो आप ए गोयल को ट्राई कर सकते हो। मैं यहाँ पे जाऊंगा फिलहाल बी यू शिव कुमार के साथ, जिन्होंने लास्ट मैच में ओपन किया था, प्लस I think तीन ओवर गेंदबाजी भी डाले थे। बॉलिंग में बात नहीं करके पहले ऑलराउंडर सेक्शन को देखें, गोपाल को मैंने ट्राई किया हुआ है, जी नवीन शायद नहीं खेलेंगे, पवन देशपांडे को ट्राई किया हुआ है, उसके अलावा मैं लेके जाऊंगा एस हेगड़े को। मेरा हमेशा कोशिश रहता है ज़्यादा से ज़्यादा गेंदबाज प्लस वो प्लेयर को लूँ जो आपको गेंदबाजी प्लस थोड़ा बहुत बल्लेबाजी करके दे दे। आप श्रीवास्तव को श्रीवास्तव को ट्राई कर सकते हो, या आपको तीन से चार ओवर गेंदबाजी दे सकता है प्लस थोड़ा बहुत बल्लेबाजी भी करके दे सकता है। बॉलिंग में बात करेंगे तो वी कौशिक हमारे सबसे पहले पिक होंगे, वैसे बहुत तगड़े गेंदबाज हैं, पी जैन दूसरे होंगे, इसके अलावा तीसरा मैं मिथुन को लूंगा जो कि आपको गेंदबाजी प्लस बल्लेबाजी दोनों करके देंगे। उसके बाद मैंने अपने टीम में विद्याधर पाटिल को ट्राई किया हुआ है। तो फिलहाल जो मेरा फाइनल टीम है वो कुछ आपको ऐसा दिखेगा, जहां पे मैंने विकेट के पीछे एन उल्लाल को ट्राई किया हुआ है। बैटिंग में करुण नायर, एल खान और बी यू शिव कुमार को, ऑलराउंडर से बात करें गोपाल, पवन देशपांडे, एस हेगड़े को। बॉलिंग में मिथुन, वी कौशिक, पी जैन और विद्याधर पाटिल को मैंने अपने टीम में जगह दिया हुआ है। बात आती है कैप्टन वीसी को लेकर। चलिए कैप्टन वीसी की बात करने से पहले देखते हैं कि अभी जो मैच खेला जा रहा है उसमें रिजल्ट क्या रहा है। तो भाई साहब ये तो नील बैटिंग मुकाबला चल रहा है, यहाँ पे छः बॉल में सात रन चाहिए। क्या बैटिंग किए हैं यहाँ पे मिथुन भाई, लाजवाब बैटिंग। और अगर हम बात करें पहला जो हमारा मैच खेला था हमने, वहाँ पे देखते हैं रिजल्ट क्या रहा है मेरा। पहले मैच में हमारा यहाँ पर रिजल्ट रहा था, मैंने टोटल उन्नीस कंटेस्ट खेला हुआ था, मेरा इन्वेस्टमेंट था, सिर्फ एक एप्लीकेशन की बात बता रहा हूँ, वैसे तो मैं पाँच चार पाँच एप्लीकेशन पे इतना ही इन्वेस्टमेंट करता हूँ, किसी में पाँच दस हज़ार ऊपर करता हूँ, किसी में पाँच दस हज़ार नीचे करता हूँ। इन्वेस्टमेंट मेरा था विजन इलेवन पे छियासठ हज़ार रुपीज़, विनिंग्स एक लाख पचपन हज़ार, प्रॉफिट पचास अठासी हज़ार पाँच सौ उन्नीस के आसपास का। तब देख सकते हो आपके सामने कल के मैच का रिजल्ट रहा था। सेकंड मैच का देखते हैं, जैसे ही रिजल्ट आ जाता है मैं आप लोग को टेलीग्राम पे उसको लेके भी अवगत करवा दूंगा। और I think दोस्तों वो भी अल्ट्रा मेगा क्लीन स्वीप के लिए अपना टीम तैयार है। बात करेंगे कैप्टन वीसी को लेकर, तो फिलहाल मैंने कैप्टन एस गोपाल को दिया हुआ है। वीसी में सोच रहा हूँ शुभम हेगड़े या फिर यहाँ पे ए मिथुन या फिर दोस्तों आपको दिख जाएंगे वी पाटिल। ये तीन चार ऐसे ऑप्शन हैं जिसके साथ आप वीसी जा, जा सकते हो। कुछ अलग करने का मन करे तो करुण नायर को बिल्कुल यहाँ पे आप हाई रेट करके चल सकते हो। प्लस मैं एक छुपी हुई बातें बताता हूँ, इन सब फॉर्मेट में करुण नायर कभी कभार दो से तीन ओवर गेंदबाजी भी कर लेते हैं। अगर पिच ने स्पिन को ज़्यादा असिस्ट किया तो भाई आके अपना हाथ खोल लेंगे, यहाँ पे ध्यान रखिएगा उसके ऊपर। फिलहाल मैंने कैप्टनसी एस गोपाल और वीसी मैंने दिया हुआ है फिलहाल के लिए यहाँ पे शुभम हेगड़े को। बाकी देखेंगे टॉस के बाद क्या मुझे चेंजेस करना होता है, उसके बाद देखेंगे कि प्लेइंग इलेवन क्या है, पिच रिपोर्ट क्या है, then after हम फाइनल कैप्टन बीसी को लेकर टेलीग्राम पे बात कर लेंगे। उम्मीद करता हूँ ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए।